हेलो, नमस्कार दोस्तों, हाजिर हूँ आपका अस्पताल सहायक आज एक नए अस्पताल की जानकारी लेके। आज मैंने जो अस्पताल सेलेक्ट किया है वो है लोक नायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल, जिसको कि लोकनायक अस्पताल भी कहते हैं, एल एन जे पी हॉस्पिटल के नाम से भी जाना जाता है। आज इस अस्पताल से संबंधित सारी जानकारी आपको दूंगा और फिर भी अगर मुझसे कोई जानकारी छूट जाती है तो आप कमेंट बॉक्स में उस जानकारी को प्राप्त करने की रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। मैं ज़रूर उस जानकारी को आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का अस्पताल है लोकनायक अस्पताल। ये स्थित है पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर है। और इस अस्पताल तक पहुंचने के लिए दोनों ही रेलवे स्टेशन से ई रिक्शा, दिल्ली गवर्नमेंट की बसेस और ऑटोस सारी चीज़ें अवेलेबल है। ट्रांसपोर्टेशन की कोई परेशानी नहीं है, यहाँ तक आसानी से पहुँचा जा सकता है। और इसके लिए बड़ा लैंडमार्क है। रामलीला मैदान भी इस अस्पताल से पास में पड़ता है। वैसे तो Delhi gate मेट्रो स्टेशन है जहाँ से कि इस अस्पताल को पहचाना जा सकता है। इसका एड्रेस इस प्रकार है: Jawaharlal Nehru Marg, near Delhi Gate metro station, double one triple zero two यहाँ का पिन कोड है। अब आगे चलते हैं दोस्तों कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन पर कि इस अस्पताल के बारे में या इस अस्पताल से संबंधित कोई जानकारी ली जाए तो ये फ़ोन नंबर मैंने दिए हैं zero double one two three two three six triple zero और दूसरा नंबर है zero double one two three two three two four double zero. Fax का नंबर भी इसमें दिया हुआ है zero double one two three two three two eight seven zero. अब आते हैं इस अस्पताल में दी जाने वाली सुविधाओं के बारे में। यहाँ पर ये एक multispeciality हॉस्पिटल है, इसमें सभी प्रकार की चिकित्सकीय सहायता उपलब्ध है और ये दिल्ली सरकार का अस्पताल है। इसलिए सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर सारी चीज़ें, सभी दवाइयाँ, सभी जांचें, चाहे से कितनी भी महंगी दवाई हो, कितनी भी महंगी जांच हो, पूरी तरह से फ्री है। किसी भी जालसाज के चक्कर में ना आए। अगर कोई आपसे पैसे की डिमांड करता है कि इस जांच को करवाने में पैसा लगता है या आपकी जांच जल्दी करवा दूंगा, आपका नंबर पहले लगवा दूंगा, तो इनके चक्कर में ना आए। भले ही आपको समय लगे, लेकिन टू द रूल ही काम करवाएं, आपका काम अवश्य होगा। तो मैं बताता हूँ आपको, Liver से संबंधित रोगों की इलाज इसमें किया जाता है, kidney से संबंधित रोगों का इलाज इसमें किया जाता है, पेट से संबंधित रोगों का इलाज इसमें किया जाता है। अपनी सिर से संबंधित, हेड से संबंधित रोगों का इलाज इसमें किया जाता है, जो कि न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में आता है। एक एक करके डिपार्टमेंट आपको बताता हूँ। मेडिसिन, जिसमें कि सारी स्पेशलिटीज़ आ जाती हैं। न्यूरोलॉजी इसमें उपलब्ध है। ऑर्थोपेडिक्स, हड्डी रोग विभाग, गायनेकोलॉजी एंड ऑब्स्टेट्रिक्स, महिला एवं प्रसूति विभाग जिसको बोलते हैं, जो गर्भवती महिलाएं हैं या गर्भ बच्चे के जन्म के बाद में जो केयर की आवश्यकता होती है उससे संबंधित हैं, तो वो सुविधाएं भी यहाँ पर उपलब्ध है। पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट यहाँ पे उपलब्ध है, जिसमें कि नवजात शिशु से लेके बड़े होने तक सारी बीमारियों का इलाज यहाँ पर किया जाता है। बड़े बुजुर्गों की ओपीडी यहाँ पे लगती है, विशेषकर सीनियर सिटीजन्स को होने वाली समस्याओं के बारे में उस ओपीडी में देखा जाता है, डिस्कशन किया जाता है और इलाज किया जाता है। अब लेके चलता हूँ दोस्तों इसके टाइम टेबल, ओपीडी की टाइमिंग्स, ओपीडी का स्थान, क्योंकि यह एक सात मंजिला अस्पताल है, इसलिए हर प्रकार की OPD, medicine, surgery, neurology, paediatrics अलग-अलग मंजिल पर इनकी ओपीडीज लगती है। अलग-अलग दिन इनके हर एक कंसल्टेंट, सीनियर डॉक्टर, जो सर्जन्स हैं, डॉक्टर्स हैं, उनकी ओपीडी के दिन अलग-अलग होते हैं। इसलिए उनको जानने के लिए मैं आपको लोकनायक अस्पताल की वेबसाइट पे लेके चलूँगा। ये जो आप देख रहे हैं लोकनायक अस्पताल की ही बिल्डिंग है, ये एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक है, ये इमरजेंसी का गेट है जहाँ जो कि 24 घंटे उपलब्ध रहती है इमरजेंसी सेवाएं। जैसा कि इसमें दिखाया हुआ है, लोकनायक अस्पताल में एक दिन में लगभग 5000 मरीज ओपीडी में आते हैं और माइनर और मेजर ऑपरेशंस जो किए जाते हैं एक दिन में उनकी संख्या है 100। इन आंकड़ों से पता चलता है कि एक बड़ा अस्पताल है और अच्छी सुविधाएं इसमें दी जाती है। अब अपन चलते हैं वेबसाइट पे, लोकनायक अस्पताल की वेबसाइट पे आ गए हैं अपन। जैसा कि क्लिनिकल सर्विसेज में इसमें बताया गया है, anaesthesiology, burn and plastic, Charak Ayurvedic Kendra, gynaecology and obstetrics, महिला और प्रसूति विभाग, male family welfare, occupational therapy, paediatric surgery, physiotherapy, radiotherapy, इनके अलावा भी कई सारी सुविधाएं इसमें उपलब्ध है। जैसे कि आपको ओपीडी के टाइमिंग्स के बारे में जानना है तो यहाँ पर क्लिक करें, ओपीडी से संबंधित टाइमिंग्स सारी चीज़ आपको मिल जाएगी। ये देखिए, in L N H the O P D is located at the following places. Gate number चार, जैसे आप गेट नंबर चार में घुसते हैं इमरजेंसी का गेट मिलता है आपको, यहाँ से एंटर करते हैं आपका इमरजेंसी बिल्डिंग, ओपीडी बिल्डिंग, सारी चीज़ें मिलती है। गेट नंबर पाँच से जो है ऑर्थोपेडिक ब्लॉक है, हड्डी रोग विभाग की अलग बिल्डिंग है, उसमें जाकर आप ऑर्थोपेडिक संबंधित इलाज ले सकते हैं। ये ओपीडी टाइमिंग्स, मैं बताता हूँ इसमें आपको, यहाँ पर एक और ऑप्शन है, ये श्री सत्येंद्र जैन जी स्वास्थ्य मंत्री हमारे, ओपीडी टाइमिंग्स के बारे में यहाँ आपको जानकारी मिलेगी। <clears throat> मंडे टू फ्राइडे नए केसेस को देखा जाता है साढ़े आठ बजे से ग्यारह बजे तक सुबह। अगर आप पहली बार दिल्ली इस अस्पताल में आ रहे हैं तो साढ़े आठ बजे से ग्यारह बजे तक ही नए मरीजों को देखा जाता है, कृपया इस बात का ध्यान रखें। और पुराने मरीज जो कि दूसरी बार तीसरी बार आ रहे हैं उनको साढ़े आठ से बारह बजे तक देखा जाता है। सैटरडे संडे, सैटरडे और संडे, शनिवार इतवार को जो है बड़े बुज़ुर्गों के लिए ओपीडी लगती है, सीनियर सिटीजन्स की ओपीडी लगती है साढ़े आठ से ग्यारह बजे तक, और पुराने केसों के लिए साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह तक। और मंडे टू फ्राइडे ओपीडी की टाइमिंग एक बज के तीस मिनट, दोपहर में एक बज के तीस मिनट से तीन बजे तक होती है। आफ्टरनून स्पेशल क्लिनिक्स होते हैं, रोज़ अलग अलग क्लिनिक्स लगते हैं। किसी दिन kidney का क्लिनिक लगा, किसी दिन जीरेट्रिक क्लिनिक लगा, तो किसी दिन Liver से संबंधित क्लिनिक लगा, इस प्रकार अलग अलग क्लिनिक्स है। तो जो भी जानकारी आपको चाहिए, जिस क्लिनिक में आपको दिखाना है तो उससे संबंधित डिपार्टमेंट में आप कॉल करके पूछ सकते हैं, या इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। ये वेबसाइट है जिसको कि Delhi government dot N I C dot in, Lok Nayak hospital भी आप डाल सकते हैं गूगल के सर्च बॉक्स में, तो आपको इससे संबंधित सारी जानकारी मिल जाएगी। ये एक और क्लिक का ऑप्शन है, लिंक दिया हुआ है ओपीडी शेड्यूल। ओपीडी शेड्यूल पे आप क्लिक करेंगे तो हर एक अलग-अलग ओपीडी का टाइमिंग और कौन सी मंजिल पर इस ओपीडी से संबंधित डॉक्टर्स बैठते हैं उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। देखिए मेडिसिन ओपीडी, मेडिसिन में छः कंसल्टेंट्स हैं यहाँ पे, और Burns and Plastic में तीन कंसल्टेंट है, तीन यूनिट्स हैं, और सर्जरी, सर्जरी ओपीडी चौथी मंजिल पे लगती है, Burns and Plastic ओपीडी सातवीं मंजिल पे लगती है, मेडिसिन ओपीडी तीसरी मंजिल पे लगती है, ओपीडी बिल्डिंग के तीसरे माले पे, Burns and Plastic OPD building के सातवें माले पे, सर्जरी ओपीडी चौथे माले पे लगती है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। मिलता हूँ अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, नए अस्पताल के बारे में जानकारी लेके। और इस वीडियो के संबंध में मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर मेरे से कोई टॉपिक छूट गया है लोकनायक अस्पताल से संबंधित, किसी प्रकार की जानकारी चाहिए आपको, किसी विशेष प्रकार की बीमारी से संबंधित अस्पताल की जानकारी चाहिए, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डालें, मैं ज़रूर से ज़रूर वो जानकारी आपको उपलब्ध कराऊंगा। और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you very much, धन्यवाद।